तो गाइस आप लोग देख सकते हैं यही है ranveer singh का नया वाला घर जो कि एक सौ उन्नीस करोड़ का इन्होंने खरीदा अभी फिलहाल जल्दी में। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आप लोगों को नक्शा दिखा रहा है जो कि अभी यहाँ पे काफ़ी तेज़ी से काम चल रहा है। और देखिए इसी तरीके से ये बिल्डिंग बनने वाली है जो कि ranveer singh ने खरीदा है।
So hey guys, welcome to my YouTube channel. आप सभी लोग को हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। जैसे आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं vivekgyanvlog। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को दिखाने वाले हैं ranveer singh का नया वाला घर। जी हाँ गाइस, आप लोगों को बता दें ranveer singh और दीपिका पादुकोण मैम का नया वाला घर, जो इन्होंने नया घर खरीदा है वो मुंबई के एक बॉस इलाकों में खरीदे। गाइस आप लोगों को बता दें इस हमारे चैनल पे ना सभी हीरो और सभी सेलिब्रिटी लोगों का घर का वीडियो बनाता हूँ, मतलब हाउस टूर कराता हूँ और लाइव वीडियो दिखाता हूँ। तो चलिए गाइस वीडियो करते हैं फटाफट शुरू और लेके चलने वाले हैं आज ranveer singh के नए वाले घर के पास और उनका घर दिखाएंगे। अभी वो बन रहा है, कैसे बन रहा है, कितना बड़ा है, आज की इस वीडियो में बहुत सारी बातें आप लोगों को बताएंगे। वीडियो अच्छी लगती है वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ये ब्लॉग अपने रूम से अपने सेटअप से स्टार्ट कर रहे हैं और क्योंकि गाइस आप लोगों को बता दें मुंबई में थोड़ा सा रिस्क हो गया, वीडियो हर जगह नहीं बना सकते, एक दो जगह मुझे प्रॉब्लम हो गया है, तो कभी कभी हम क्या करते हैं अपने सेटअप से ही ब्लॉग बनाना स्टार्ट करते हैं। चलिए गाइस वीडियो करते हैं फटाफट शुरू।
तो फाइनली गाइस हम आ चुके हैं ranveer singh के नए वाले घर के पास। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है नगपाल डेवलप्स। जी हाँ गाइस आप लोग देख सकते हैं इस बिल्डिंग का हम आप लोगों को नक्शा दिखा रहे हैं जिस तरीके से ये घर बनने वाला है। आप लोग देख सकते हैं इसी तरीके से ये बिल्डिंग पूरी बन के रेडी होने वाली है जो कि यहाँ पे आप लोगों के सामने एल ई डी पे लगा हुआ है, आप लोगों को दिखा रहे हैं। देखिए एकदम बिल्कुल यही एकदम सेम बिल्डिंग बन रही है और काफ़ी तेज़ी से यहाँ पे काम चल रहा है। अभी काफ़ी ज़्यादा धूप है इसके वजह से थोड़ा क्लियर नहीं दिख रहा है, लेकिन गाइस आप लोगों को बता दें एकदम सेम इसी तरीके से बिल्डिंग बन रही है। अभी आप लोग देख सकते हैं काफ़ी तेज़ी से यहाँ पे काम चल रहा है और काफ़ी लग्जरियस ये बिल्डिंग बनने वाली है। और ये बिल्डिंग कोई छोटे मोटे जगह में नहीं है, मुंबई के मुंबई के एक बॉस इलाकों में स्थित है। आप लोगों को बता दें यहाँ पे इन्होंने ranveer singh ने एक सौ उन्नीस करोड़ रुपए पे किए हैं यहाँ पे अपना नया वाला अपार्टमेंट खरीदने के लिए। गाइस आप लोगों को बता दें ये जगह मुंबई का बांद्रा बैंड स्टैंड का जगह है। अभी आप लोगों को समुद्र का नज़ारा दिखा रहे हैं कि यहीं पे समुद्र का काफ़ी तगड़ा नज़ारा आप लोगों को देखने को मिलेगा। आप लोग देख सकते हैं ये रहा मुंबई का बांद्रा बैंड स्टैंड, सामने समुद्र है, यहीं से सीधा अरब सागर साफ तौर पे दिखेगा। और वो रहा शाहरुख खान का मन्नत बंगलो। जी हाँ गाइस अपार्टमेंट। आप लोगों को बता दें कहीं ना कहीं ये ranveer singh, दीपिका पादुकोण और शाहरुख खान, गौरी खान ये लोग पड़ोसी बन चुके हैं। जी हाँ गाइस आप लोग देख सकते हैं अब दीपिका पादुकोण, गौरी खान अब ये लोग पड़ोसी बन चुकी हैं और यहाँ पे ranveer singh, शाहरुख खान पड़ोसी बन चुके हैं। आप लोग देख सकते हैं जो अभी यहाँ पे नक्शा आप लोगों को दिखा रहे हैं, यहाँ पे एल ई डी में लगा हुआ है, आप लोगों को साफ तौर पे दिखा है। एकदम देखिए एकदम इसी लुक में बन रहा है ये।
और ये काफ़ी लग्जरियस बन रहा है। जी हाँ गाइस, आप लोगों को बता दें एक सौ उन्नीस करोड़ रुपए इन्होंने पे किया है और यहाँ पे काफ़ी तेज़ी से काम चल रहा है। अभी इससे पहले कहाँ पे रहते हैं वो भी मैंने इनके घर का वीडियो बना चुका हूँ। अभी फ़िलहाल प्रेजेंट टाइम में कहाँ रहते हैं, ये जैसे बन जाएगा ये तुरंत आकर यहाँ पे ये लोग शिफ्ट हो जाएंगे। गाइस आप लोगों को बता दें यहाँ पे पठान मूवी आई थी ना, तो यहाँ पे सबसे अच्छा किरदार दीपिका पादुकोण मैम का बताया गया था, जो कि दीपिका पादुकोण मैम ranveer singh की वाइफ हैं। जी हाँ गाइस, आप लोगों को बता दें बहुत जल्दी यहाँ पे लोग शिफ्ट हो जाएंगे और शाहरुख खान के काफ़ी क्लोज में हो जाएंगे, मतलब पड़ोसी बन जाएंगे। जैसे कि आप लोगों को बता दें शाहरुख खान के गेट के सामने हम हमेशा यहाँ पे भीड़ रहती है, अब यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा भीड़ रहेगा, क्योंकि आप लोगों को बता दें ranveer singh के भी चाहने वाले काफ़ी ज़्यादा हैं। अगर आप लोग ranveer singh के फ़ैन होंगे तो कमेंट बॉक्स में बिग फैन, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हम भी देखना चाहते हैं ranveer singh के कौन कौन फ़ैन हैं और ranveer singh का आपको कौन सा मूवी अच्छा लगता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। जो उनका मूवी आप लोग रिपीट करके देखना पसंद करते हैं वो मूवी का नेम जरूर कमेंट कीजिएगा, हो सके तो उस रिलेटेड हम आप लोगों को वीडियो बना के भी दिखा दे। तो गाइस आप लोग क्या कहना चाहते हैं ranveer singh के बारे में, आप लोग कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और ये देख सकते हैं उनका नया वाला घर जो कि अरब सागर के सामने जस्ट देखने को मिल रहा है। मुंबई का बांद्रा बैंड स्टैंड एक बॉस इलाका माना जाता है, जो कि मुंबई का बॉस इलाका होता है। देख सकते हैं यहाँ पे आप लोग, यहाँ पे शाहरुख खान का घर और यहाँ पे ranveer singh का घर। अब यहाँ पे काफ़ी बड़े बड़े Bollywood star, super duper star जिसे कहा जाता है शाहरुख खान, वो यहाँ पे रहते हैं। उसके बाद ranveer singh, दीपिका पादुकोण और Rekha ma'am, John Abraham, Tiger Shroff, Salman Khan, यहीं पे काफ़ी सारे लोग देखने को मिल जाएंगे। बस इतने सारे लोग पड़ोसी बन चुके हैं। जैसे कि आप लोगों को बता दें यहाँ पे John Abraham, Tiger Shroff, Rekha ma'am, यहाँ पे सारे लोग इनके पड़ोसी बन चुके हैं। सलमान खान, मतलब एक किलोमीटर के अंदर अंदर ना सभी बॉलीवुड सुपरस्टार आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे यहीं पे। ये मुंबई का बांद्रा बैंड।
गाइस यहीं पे ranveer singh के डेट ऑफ बर्थडे की बात करें तो इनका बर्थडे छह जुलाई को है। जी हाँ गाइस, छह जुलाई उन्नीस सौ पचासी में इनका जन्म हुआ था, जो कि आज के डेट में ये अड़तीस साल के कंप्लीट हो चुके हैं। गाइस अगर यहीं पे इनके कार कलेक्शन की बात करें तो इनके पास मर्सिडीज, पोर्शे कायने और यहाँ पे B M W, Range Rover, Land Rover, ऐसे तरह तरह लग्जरी कार आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। अगर गाइस इनके वन मूवी की फीस की बात करें, एक मूवी का फीस ये तीस करोड़ रुपए चार्ज करते हैं। यहीं पे ब्रांड एंडोर्समेंट के लिए भी मतलब करोड़ों में चार्ज करते हैं। जी हाँ गाइस, आप लोगों को बता दें एक महीने की कमाई की बात करें तो एक महीने में ये दो करोड़ से ज़्यादा की कमाई करते हैं और सालाना की बात करें तो चौबीस करोड़ से ज़्यादा की कमाई करते हैं। अगर इनके टोटल नेटवर्किंग की बात करें तो इनका टोटल नेटवर्किंग तीन सौ करोड़ के आसपास में है। अगर सोशल मीडिया के अनुसार बताएँ तो इनका दो सौ पैंतालीस करोड़ रुपए सोशल मीडिया के अनुसार बताया जाता है। जी हाँ गाइस, आप लोगों को बता दें ये भी काफ़ी लग्जरी कार्यों के काफ़ी ज़्यादा शौकीन है और इन्होंने जो ये नया घर खरीदा है एक सौ उन्नीस करोड़ रुपए अभी तक इसका पे किए हैं। गाइस, आप लोग ranveer singh के बारे में क्या कहना चाहते हैं कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा।